नमस्कार दोस्तों, Mind Merge Hub में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे आज मार्केट कैसा बिहेव किया और कल कैसा, कल यानी कि मंडे कैसा करने वाला है। तो आज आठ तारीख को देखेंगे कि D I versus F I. तो डी आई कंटिन्यू बाइंग कर रहा है और एफ आई कंटिन्यू सेलिंग कर रहा है लास्ट एक डेढ़ महीने से। तो अगर आज देखेंगे तो एफ आई ने ऑलमोस्ट चौंतीस सौ करोड़ रुपये का सेलिंग किया है और डी आई ने ऑलमोस्ट सत्रह सौ अड़तालीस करोड़ का बाइंग किया है। यहाँ पे आप डेटा देख सकते हैं। तो लेकिन डिफरेंस है, फिफ्टी परसेंट का डिफरेंस है, सत्रह सौ करोड़ का ही बाइंग किया है। इसके लिए मार्केट आज काफ़ी नीचे गया है, तो वो भी आज हम लोग देख लेते हैं कैसे क्या बिहेव किया है। तो अगर हम लोग चार्ट पे आके देखेंगे तो Nifty आज ऑलमोस्ट इक्यावन पॉइंट नीचे क्लोजिंग दिया है। तो लास्ट लास्ट में थोड़ा अच्छा सा गिरा है, लेकिन आज स्टार्टिंग में ना मॉर्निंग मॉर्निंग देखिए यहाँ पे मार्केट खुला था तो दोनों तरफ का मूवमेंट दिया था। और एक्चुअली ओपन यहाँ पे हुआ था, फिर अपर साइड का मूवमेंट लिया, फिर नीचे गया। तो सुबह सुबह अच्छा खासा मूवमेंट दिया था सारे इंडेक्स ने, लेकिन उसके बाद जो दस एक घंटे तक मूवमेंट दिया ऑलमोस्ट दस पंद्रह के बाद पूरा मार्केट साइडवेज ही रह गया। यहाँ पे थोड़ा सा एक स्पाइक का मूवमेंट आया था, हाँ यहाँ पे। तो आज यहाँ पे अच्छा खासा नीचे का मूवमेंट दिया है, ऊपर का भी मूवमेंट दिया, उसके बाद पूरा साइडवेज मार्केट हो गया। तो Nifty का यह हाल रहा। तो अगर इसका ऑप्शन चेन देखेंगे, ऑप्शन डेटा देखेंगे तो एट द मनी एक लाख पचहत्तर हज़ार कॉल हुआ ही बैठा हुआ है चौबीस हज़ार दो सौ के ऊपर। उसके बाद चौबीस हज़ार तीन सौ के ऊपर भी one point three lakh call writer बैठा हुआ है। और अगर आप देखेंगे चौबीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर तो अच्छा खासा दो लाख तैंतालीस हज़ार के आसपास कॉल लेटर बैठा हुआ है। इन द मनी में ज़्यादा कॉल लेटर है नहीं, तो नीचे जाने का भी चांस बहुत कम है। देखते हैं मंडे को कैसा मार्केट बिहेव करता है। और अगर पुट राइटर की बात करें तो चौबीस हज़ार के आसपास one point one nine lakh के आसपास पुट राइटर बैठा हुआ है। और एट द मनी चौबीस हज़ार दो सौ के ऊपर one point two eight put writer बैठा हुआ है। तो पुट राइटर अच्छा खासा है आउट ऑफ द मनी. और तो देखते हैं, डेटा देख के तो ऐसा लग रहा है कि ये मार्केट ऊपर जाने वाला है। और फिर अगर लेवल की बात करें तो लेवल पहला लेवल है दो सौ का, चौबीस हज़ार दो सौ। अगर इसके ऊपर आता है तो चौबीस हज़ार दो सौ पचास यहाँ पे, और इसके अगर ऊपर गया तो यहाँ पे आ सकता है चौबीस हज़ार साढ़े तीन सौ, चौबीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास। और नीचे का अगर देखें तो चौबीस हज़ार एक सौ, उसके नीचे चौबीस हज़ार पचास, उसके अगर नीचे गया तो फिर चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार अगर तोड़ दिया तो फिर अच्छा खासा नीचे की तरफ मूवमेंट दे सकता है, गिर सकता है। अगर bank Nifty की बात करें तो bank Nifty भी ऑलमोस्ट सेम ही किया है। यहाँ पे नौ पंद्रह में ओपन हुआ है, तो मॉर्निंग मॉर्निंग तो फर्स्ट कैंडल अच्छा खासा नीचे की तरफ बनाया था, उसके बाद फिर ऊपर भी गया है, अच्छा खासा वो मूवमेंट दिया ऑलमोस्ट।
इक्यावन हज़ार छः सौ बाईस से बावन हज़ार के आसपास। तो चार सौ का मूवमेंट दिया है, ये बहुत अच्छा मूवमेंट है। तो मॉर्निंग ही मूवमेंट दिया है, उसके बाद फिर जाके बारह बजे के आसपास एक छोटा सा मूवमेंट दिया, फिर नीचे की तरफ आके ऑलमोस्ट तीन सौ पचपन पॉइंट से पॉइंट सिक्स एट परसेंट से नीचे आके क्लोजिंग दिया है। तो इक्यावन हज़ार पाँच सौ बत्तीस के ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो इसका अगर लेवल की बात करें तो इक्यावन हज़ार छः सौ पहला लेवल रहेगा। अगर इसके ऊपर आता है तो फिर इक्यावन हज़ार आठ सौ और इसके अगर ऊपर आया तो बावन हज़ार के ऊपर जा सकता है मार्केट। और अगर नीचे की बात करें तो इक्यावन हज़ार चार सौ अस्सी, अगर इस ये ब्रेक करके नीचे आता है तो फिर इक्यावन हज़ार तीन सौ सत्तर, तो इसके अगर नीचे आया तो फिर लंबा ब्रेकआउट आ सकता है नीचे का। और फिर Nifty की अगर बात करें तो फिर Nifty भी ऑलमोस्ट सेम bank Nifty की तरह ही मूवमेंट दिया है। देखिए मॉर्निंग का जो मूवमेंट है, पहला कैंडल डिप नीचे की तरफ डिप जाके फिर ऊपर गया, आधे घंटे का मूवमेंट है। उसके बाद धीरे धीरे स्लोली स्लोली पूरे दिन नीचे गया है। ऑलमोस्ट बारह बजे एक स्लोली स्लोली ऊपर गया, तो उसमें प्रीमियम कितना ही बढ़ेगा, ज़्यादा बढ़ा नहीं है। तो एंड ऑफ द डे तेईस हज़ार आठ सौ पंद्रह के ऊपर आके क्लोजिंग दिया है। और mid cap Nifty, mid cap Nifty आज ये भी उतना अच्छा खासा मूवमेंट दिया नहीं है। तो डाउन साइड का मूवमेंट अच्छा दिया है मॉर्निंग से ही ऑलमोस्ट बारह बजे तक, बारह बजे के बाद अपर साइड का मूवमेंट फिर ऑलमोस्ट तिहत्तर पॉइंट से नेगेटिव क्लोजिंग दिया है। Sensex की अगर बात करें तो Sensex का एक्सपायरी है, तो ये तो वीकली एक्सपायरी रहने वाला है, तो देखेंगे ये ऑलमोस्ट आज साइड वे जाके बंद हो गया, जो कि अच्छा खासा मूवमेंट देना था इसको, मतलब बहुत बड़ा इंडेक्स है। तो उनासी हज़ार चार सौ छियासी के ऊपर पचपन पॉइंट निगेटिव से ये क्लोजिंग दिया है। तो ऑलमोस्ट फ्लैट ही क्लोजिंग दिया है, फ्लैट ओपनिंग होकर फ्लैट क्लोजिंग दिया है। तो इतना आज कुछ मार्केट में मूवमेंट रहा नहीं, ऑलमोस्ट फ्लैट ही रहा है। तो थोड़ा सा bank Nifty ज़्यादा ही माइनस में जाके क्लोजिंग दिया है ऑलमोस्ट तीन सौ पचपन पॉइंट से। और अगर बैंकेक्स की, की बात करें तो बैंकेक्स भी अच्छा खासा निगेटिव क्लोजिंग दिया है ऑलमोस्ट थ्री एटी फोर पॉइंट्स, तो अंठावन हज़ार आठ सौ संतावन के ऊपर आगे क्लोजिंग दिया। सेम फाइनेंशियल सेक्टर के जैसा ही bank Nifty भी क्लोजिंग दिया है। और इसका अगर बैंकेक्स और Nifty नेक्स्ट फिफ्टी ये भी वन पॉइंट टू थ्री, ये सबसे ज़्यादा डाउनफॉल हुआ है इसका आठ सौ पैंसठ पॉइंट के आसपास, तो ये उन, उनहत्तर हज़ार सात सौ चौहत्तर पे आके ये क्लोजिंग दिया है। तो ऑलमोस्ट सारा जो इंडेक्स है ना वो सेम पैटर्न बनाया है आज। तो ज़्यादा कुछ मूवमेंट था नहीं, विक्स भी आज ऑलमोस्ट तीन परसेंट से डाउन है, नीचे की तरफ है, तो उतना कुछ खास है नहीं। और bank H D F C bank की बात करें तो ये थोड़ा सा पॉइंट फाइव परसेंट से आके पॉजिटिव है, सात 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 पॉइंट से। तो ज़्यादा कुछ है नहीं, ये भी ऑलमोस्ट फ्लैट ही है। और अगर बात करें आईसीआईसीआई बैंक से तो आईसीआईसीआई बैंक अच्छा खासा 1.55 परसेंट का डाउनफॉल हुआ है आज, ऑलमोस्ट 20 पॉइंट से। रिलायंस की अगर बात करें तो रिलायंस 21 पॉइंट से पॉजिटिव क्लोजिंग दिया है, ऑलमोस्ट 1.66 परसेंट से। तो अच्छा खासा इसमें भी डाउनफॉल आया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात करें तो बत्तीस पॉइंट से ये अपर साइड का 1.3 परसेंट। तो सुबह में जो ये अच्छा खासा ऊपर की तरफ गया था, उसके बाद ये साइड वेज होके वहीं पे फिर क्लोजिंग दे दिया। और अगर हम लोग bank Nifty का ऑप्शन चेन देखें तो bank Nifty का देख लेते हैं। तो bank Nifty में अच्छा खासा आउट ऑफ द मनी, इसमें तो इन एट द मनी भी कुछ खास कॉल लेटर है नहीं। आउट ऑफ द मनी बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर अच्छा खासा टू पॉइंट थ्री फाइव के आसपास बैठा हुआ है। और अगर पुट की तरफ देखें तो पुट की तरफ इक्यावन हज़ार के आसपास one point zero nine lakh put writer बैठा हुआ है। तो इस हिसाब से तो मार्केट ज़्यादा कुछ मूवमेंट देने वाला नहीं है। तो इक्यावन हज़ार इक्यावन हज़ार अच्छा खासा सपोर्ट दिख रहा है। तो इस, इसके नीचे जाने का संभावना नहीं है, मतलब ऐसा लग रहा है इस वीक का। और इसके ऊपर बावन हज़ार चार सौ या फिर बावन हज़ार बावन हज़ार के ऊपर भी अच्छा खासा one point four six lakh almost call letter बैठा हुआ है। तो देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या करता है ये मंडे से। मंडे को मार्केट का कैसा बिहेव रहता है। ऑलमोस्ट फ्लैट या फिर पॉजिटिव ओपन होने का चांस है। तो आप देख लीजिएगा, उसी हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। बाकी अगर आपको कुछ क्वेश्चन हो तो आप एक बार कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।